मैं विकास और ये आपका नाम?
रूपतारा।
<laughs> और ये रूपतारा ठीक बहुत खुश है क्योंकि हम दोनों छः साल से रिलेशनशिप में थे और हम लोगों ने शादी भी कर लिया है, लव मैरिज हम लोग। आज से हम लोग का ये फर्स्ट वीडियो होगा और हम लोग चाहते हैं ब्लॉगिंग करना, ठीक है। तो आप वोट करिए और हमारे चैनल को क्या करिए, सब्सक्राइब कर लीजिए। इनको सब्सक्राइब भी बोले नहीं होता, ते <laughs> गैस सिलेंडर बोल देते, जो, जो भी बोलिए गैस सिलेंडर बोल देती है। खैर कोई बात नहीं है हमारा तो ठीक है, सिलेंडर दे दीजिएगा, कह रही है रूपतारा जी। तो सब्सक्राइब चैनल को जरूर कर दीजिएगा, like comment share, love you. अब, अब तो बाय बाय अच्छा से बोल दो, हाँ।
बाय। बहुत हमको कहता था सबकी रंडी है तो ऑर्केस्ट्रा से उठा के लाया है फलां बताएं। और आज मेरा दीदी, जो दीदी के पास हम रहते थे, वो दीदी वीडियो बनाने के वजह से हमसे बात नहीं करती है, आज भी, आज भी नहीं बात करती है और शायद लगता है कभी बात भी नहीं करेगी। तो उस चीज़ को हम बोले कि कोई बात नहीं, मेरा फैमिली से बढ़ के मेरा कोई नहीं है। ऐसा फैमिली है, बहुत खुशी से रहते हैं और चाहते हैं कि ऐसे ही हम लोग खुश रहें। और पब्लिक के इतना सारा प्यार मिला, ये हम लोग का इतना सारा सपोर्ट किया कि आज हम लोग यहाँ तक हैं।
हेलो फ्रेंड, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ आप सब अच्छे ही होंगे। तो मैं रवीना स्वागत करती हूँ आपकी अपने व्लॉग में, RDCoupleVlog में। तो दोस्तों आज मैं जिनके बारे में बात करना चाहती हूँ उनके, उनका नाम है दोस्तों रूपतारा। रूपतारा जी एक छोटे से गांव की बिहार में रहती है दोस्तों। फ्रेंड, रूपतारा जी ने लव मैरिज की थी। तो जब उन्होंने लव मैरिज की थी तब उनको बहुत मुसीबतों का सामना करना पड़ा था दोस्तों। तो फिर भी उन्होंने हार नहीं मानी और उन सारी मुसीबतों का सामना किया, क्योंकि उनके ही गांव वालों लोग उनको बहुत बुरी बुरी मतलब गंदी गंदी गालियों से उनको मतलब बोलते थे कि वो ऐसी है वैसी है, लेकिन उन्होंने किसी की मतलब इस कान से सुनी और इस कान से निकाल दिया। फ्रेंड, उन्होंने लव मैरिज करने के बाद ही तुरंत यूट्यूब पे व्लॉग बनाना स्टार्ट किया। तो उन्होंने पहले व्लॉग में दोस्तों उनके पतिदेव बता रहे थे कि रूपतारा जी को सब्सक्राइब भी बोलने नहीं आता था। वो सब्सक्राइब को क्या बोलते थे मैं आपको बताती हूँ। तो उनके पति ने बताया था कि रूपतारा जी सब्सक्राइब को गैस सिलेंडर बोलती थी। तो चलो दोस्तों कोई बात नहीं है। तो उन्होंने ब्लॉग जारी रखा और उनको बहुत लोगों का सपोर्ट मिला और वो आज बहुत आगे आई है दोस्तों। तो इतनी मेहनत करने के बाद उन्हों-, उनको आज एक मंच ने मौका दिया है दोस्तों कि उनकी जो स्टोरी थी वो, वो लोगों तक पहुंचाए। तो मैं आपको बताती हूँ कि वो मंच कौन सा है। तो जो स्टॉक में उन्होंने अपनी स्टोरी बताई थी दोस्तों, कि उनके बारे में अपने ही गांव लोगों ने कैसा बुरा बुरा बोला था और आज जो लोग हैं गांव वाले वही उनको अच्छा बोल रहे हैं। तो दोस्तों हम हमको उनसे कुछ मतलब सीख लेनी चाहिए कि दुनिया चाहे कुछ भी बोले, अगर पति का साथ हो और मतलब हम दोनों मतलब प्यार करते हैं तो एक दूसरे का साथ निभाएंगे और साथ निभाते निभाते पूरी ज़िंदगी भी अच्छे से कट सकती है। जैसे रूपतारा जी की ज़िंदगी अच्छे से खुशियों से कट रही है दोस्तों, वैसे कोई भी कपल लव मैरिज जब करते हैं तो एक दूसरे का साथ निभाते हैं, तभी दोनों की ज़िंदगी खुशी से चल सकती है दोस्तों। जो दोस्तों गांव वाले उनके बारे में बुरा बुरा बोलते थे, वही लोग आज रूपतारा जी को इतने बड़े मंच पे देखते ही उनका मुंह बंद हो गया होगा दोस्तों। तो ऐसे ही हमको हार नहीं माननी चाहिए और रूपतारा जी ने हार नहीं मानी तो आज वो इतने बड़े मंच पे है दोस्तों। तो फ्रेंड, अगर मैंने कुछ भी रूपतारा जी के बारे में अगर अच्छा बोला है तो मेरा वीडियो आपको पसंद आया है तो प्लीज़ मेरे व्लॉग को भी सब्सक्राइब करें दोस्तों। तो आज के लिए इतना ही, मिलती हूँ दोस्तों अगले व्लॉग में, तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट करें।